खमा गणी, मेरा नाम संतोष है और Sleepy Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एयर मासेस के बारे में। एयर मासेस ना बहुत सिंपल टॉपिक है, बट क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा टर्म्स आती हैं, इसमें इतने ज़्यादा डिविजन्स हैं, ये ऐसा लगता है कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। लेकिन अगर आप इसके छोटे से बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ लो तो आपको इसके जो सब डिविजन्स हैं कि कितने तरह के कॉन्टिनेंटल या मरीटाइम एयर मासेस होते हैं, उनको याद करना ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप कॉन्सेप्ट से ही, अपने लॉजिक से ही उतने सारे डिविजन्स कर लोगे। सो, अगले 10-15 मिनट के लिए stay with me and we will understand the complete picture of air masses. क्या होते हैं, क्यों बनते हैं, डिफरेंट टाइप के क्या होते हैं और अपने आसपास के क्लाइमेट को कैसे चेंज करते हैं, ठीक है। बट सबसे पहले समझते हैं एयर मासेस होते क्या हैं। थोड़ा सा एक एग्जांपल लेते हैं हमारी डे टू डे लाइफ से। हम एक अगर किसी प्लेन डेजर्ट एरिया में रह रहे हैं जहाँ पे कोई पानी का सोर्स नहीं है या फिर जहाँ पे अगर ट्रीज नहीं है, तो वहाँ पे आपको ना मोस्ट ऑफ द टाइम पे हवा जो है वो गर्म फील होगी, ठीक है। अब अगर आप किसी ओशन के पास रहते हो या फिर आप मान लीजिए कि आपके घर के पास में कोई लेक है, कोई नदी है, कोई पानी का सोर्स है, अगर आप वहाँ घूमने जाते हो तो आपको थोड़ा मॉइस्चर सा फील होगा, ठीक है। Now this is in the tropical areas जहाँ पे सोलर इंसोलेशन कंपैरेटिवली हायर होता है, ठीक है। तो पानी के पास में आपको गर्म लेकिन आपको मॉइस्चर ह्यूमिडिटी फील हो रही है, लेकिन जो प्लेन एरिया है, डेजर्टेड एरिया है, वहाँ पे आपको गर्म लेकिन कोई मॉइस्चर फील नहीं हो रहा है, ह्यूमिडिटी काफ़ी लो है। अब सेम सिनारियो हम लेके चलते हैं थोड़ा सा ऊपर पोलर एरिया के अंदर। पोलर एरियाज में जब आप जाएंगे तो ज़मीन के पास की हवा ज़मीन की वजह से ठंडी होती है, उसकी वजह से आपको ठंड फील होती है, ठीक है। बट अगेन ह्यूमिडिटी नहीं है क्योंकि वो ज़मीन के पास की हवा, ज़मीन के पास की हवा तो ज़मीन में से तो कोई वाटर इवोपरेशन होने से रहा है। लेकिन जैसे ही आप ठंडे एरिया के पानी के पास में जाओगे ना, आपको एकदम से फ्रीजिंग सी ठंड लगेगी कि यार यार इतना मॉइस्चर है, कोल्ड है, इतना ऐसा लगता है जैसे हवा में बर्फ़ जम गई है और बहुत ठंडा सा मौसम है। तो अब ये जो आपको हवा की वजह से टेम्परेचर या ह्यूमिडिटी फील हुआ है ना, ये एयर मास है। This is what air mass. इसी की वजह, एयर मास की वजह से आपको ये सब फील हुआ है। तो एयर मास क्या है? एयर मास ना एक होमोजीनियस हवा है। एयर मास एक हवा का बड़ा सा पैकेट है, ब्लॉक है, टुकड़ा है, जो किसी एक होमोजीनियस एरिया पे बहुत लंबे टाइम तक रहा है कि उसने उस ज़मीन की, उस सरफेस की जिसके ऊपर वो है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को अडॉप्ट कर लिया है, उसे ही एयर मास बोलते हैं। अब जनरली ये जो होमोजीनियस एरियाज है ये या तो प्लेन कॉन्टिनेंट्स हो सकते हैं या फिर वास्ट ओशियंस हो सकते हैं, ठीक है।
अब ये जो हवा है, ब्लॉक हवा का है जिसे हम Airmass बुला रहे हैं, ये जनरली टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी की कैरेक्टरिस्टिक को लेती है। जैसे मैंने आपको बताया ज़मीन पे इवोपरेशन नहीं होता है, वाटर का इवोपरेशन नहीं होता है, ओशन के ऊपर होता है, तो उसकी वजह से क्या है कि ज़मीन के ऊपर की हवा हमें थोड़ी कम ह्यूमिडिटी की लगती है, रूखी लगती है, बट ओशियन के पास में ह्यूमिडिटी हाई फील होती है हमें, ठीक है, मॉइस्चर हाई फील होता है। अब ये जो है ये वेरिएशन हॉरिजॉन्टल लेवल पे बहुत लिटिल होता है, बहुत कम होता है। मतलब अगर आप किलोमीटर किलोमीटर के लंबे से हॉरिजॉन्टल स्ट्रेच पे जाओगे ना तो आपको इतना वेरिएशन फील नहीं होगा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा वर्टिकली जाओगे तो कुछ ही किलोमीटर तक वो ब्लॉक रहता है, उसके बाद में लैप्स रेट की वजह से टेम्परेचर डाउन होने लग जाता है। और ये जो एयर मासेस होते हैं ये हमारे ग्लोबल प्लेनेटरी सिस्टम जिसमें हम ट्रेड विंड्स, वेस्टर्लीज, ईस्टर्लीज ये सब आती हैं, इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है और ये विंड बेल्ट का पार्ट एक बनते हैं, ठीक है। अब एयर मासेस बनते कैसे, मैंने आपको ये कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको अभी एग्जांपल से बताया है ना, वो यहाँ पे एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है कि अगर सरफेस ठंडी है, जैसे जीरो डिग्री सेल्सियस है, तो यहाँ पे क्या होगा, उसके आसपास का जो एयर ब्लॉक है वो भी ठंडा रहेगा। और जो चीज़ ठंडी रहती है, हमने साइक्लोनिक एंड एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस के बारे में पढ़ा था, मैं एक बार फिर से बता देती हूँ। देखो ये एक कोल्ड सरफेस है, थोड़ा सा ये साइक्लोनिक एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस को समझ लोगे ना तो पूरा Airmass एकदम बहुत ही सिंपल हो जाएगा। और ये हॉट है, तो जो कोल्ड एरिया है वहाँ पे हवा आसपास की क्या होती है, हवा डेंस रहेगी, मतलब कि इसके आसपास की जो लग के हवा है वो गर्म नहीं होती। जब चीज़ गर्म होती है वो कम डेंस हो जाती है, एयर के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर भागते हैं, जैसे कि गर्म सरफेस में होता है। अगर यहाँ पे गर्म सरफेस है, जैसे कि आप खुद फील करोगे, अम, जैसे आपने डेजर्ट एरिया में तो नहीं बल्कि इन जनरल भी अगर बहुत चिलचिलाती धूप है, आप रोड पे दूर से देखोगे तो कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा जैसे रोड में से एक लेंस टाइप दिखाई दे रहा है आपको, एक ऐसा लग रहा है जैसे ज़मीन में से भाप उठ रही है, आपको बिल्कुल क्लियर विजन नहीं होता है, जैसे हम मिराज बोलते हैं। तो वो क्यों होता है, क्योंकि इस ज़मीन से लगी हुई जो हवा है वो इस ज़मीन पे जब सोलर इंसोलेशन गिरता है उसकी वजह से गर्म हो रही है, और गर्म हवा क्या हो रही है, उसके एयर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर भाग रहे हैं। अब उन एयर मॉलिक्यूल्स के एक दूसरे से दूर भागने की वजह से ये हवा लेस डेंस होती है, और कोई भी चीज़ जो हल्की होगी वो क्या होगी, ऊपर उठेगी। जैसे बलून है, हीलियम भरी होती है उसमें, कंपैरेटिवली एटमॉस्फेयर की हवा से हल्की होती है तो वो ऊपर की तरफ उठती है, तो ये क्या करेगी, ऊपर की तरफ उठेगी, ठीक है। बट डेंस में, कोल्डर सरफेस में क्या होगा, आसपास की हवा ठंडी हो गई है, कोल्ड हो गई है, डेंस हो गई है, तो ऊपर नहीं उठती है। और इसका एक एग्जांपल है दिल्ली की सर्दी। आपको लगेगा कि दिल्ली में फॉग रहती है, वो फॉग नहीं होती है, वो स्मॉग होती है। क्यों? क्योंकि अभी यहाँ पे एक तो सोलर इंसोलेशन नहीं है, टेम्परेचर कम है, हिमालय से आने वाली ठंडी हवा है, तो उसकी वजह से पूरा यहाँ का ज़मीन का जो टेम्परेचर है वो कम रहता है। ज़मीन के टेम्परेचर के कम की वजह से उससे जो एसोसिएटेड हवा का ब्लॉक है उसका टेम्परेचर भी कम रहता है, मतलब उसका मूवमेंट यहाँ से वहाँ नहीं होता है। तो ये क्या करता है, ये एक एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। ठीक है, मतलब कोई हवा ऊपर नहीं उठ रही है, और जब हवा ऊपर नहीं उठेगी तो कोई कंडेंसेशन नहीं होगा, कोई क्लाउड नहीं बनेगा, कोई बारिश नहीं बनेगी, तो यहाँ पे एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस क्रिएट होती हैं। लेकिन जो गर्म हवा का ब्लॉक है ये तो लेस डेंस है, हल्का हो गया है, क्या होगा, ऊपर उठेगा। जब ये ऊपर उठेगा तो यहाँ पे क्या होगा, कॉन्सेप्ट आएगा लैप्स रेट का, ठीक है। जैसे ही आप वर्टिकल एटमॉस्फेयर में ऊपर उठोगे टेम्परेचर कम होता जाएगा और उसकी वजह से आपकी जो एयर है जो यहाँ पे वार्म थी वो ऊपर जाके धीरे धीरे कोल्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। उसकी वजह से जो यहाँ पे इवोपरेशन है वो भी जो वाटर वेपर था वो वाटर लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट होगा, latent heat of condensation release होगी और उसकी वजह से यहाँ पे क्लाउड फॉर्मेशन होंगे, ठीक है। तो ये इससे क्या हुआ, एटमॉस्फेयर में चेंज आ गया है, तो इसे हम बोलते हैं ये एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी लेके आता है, ठीक है, सिंपल कॉन्सेप्ट, ओके। अब ये सेम कॉन्सेप्ट लेके हम एयर मासेस में चलेंगे, तो जहाँ पे भी वार्म एयर का ब्लॉक होगा, जहाँ पे भी मॉइस्चर होगा, वो एटमॉस्फेरिक इनस्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा, और जो कोल्ड एयर का ब्लॉक होगा वो एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगा, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है, ओके। अब आ जाओ, एयर मासेस की ना कुछ सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, जैसे कि जो कोल्ड Airmass होता है वो कोल्ड एयर सरफेस से एसोसिएटेड होता है और उसका टेम्परेचर उसके जो सरफेस है उसकी अंडरलाइंग सरफेस से थोड़ा सा कम होता है, और सिमिलरली उल्टा हो जाएगा गर्म एयर मासेस में जो वार्म एयर मासेस होते हैं उनका जो सरफेस होता है वो कंपैरेटिवली गर्म होता है। अब क्योंकि cold and warm air masses के अंदर टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी का डिफरेंस होता है तो वो दो डिफरेंट एयर के ब्लॉक कंसिडर करे जाते हैं। जब ये दो ब्लॉक आपस में मिलते हैं तो इनका जो दोनों का मिलने का एज होता है उसको हम बोलते हैं फ्रंट। जैसे कि टेम्परेट साइक्लोन्स में फ्रंट होते हैं उसे हम फ्रंटल साइक्लोन बोलते हैं, उसके बारे में डिटेल में हम बात करेंगे। बाकी जो एयर मासेस हैं उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो डिपेंड करती हैं कि वो कौन सी सरफेस पे है। जैसे मैंने आपको बताया अगर वो ज़मीन पे है, कॉन्टिनेंटल एरिया पे है तो क्या होगा, मॉइस्चर कम होगा, बट अगर वो ओशियन पे है तो मॉइस्चर ज़्यादा होगा। बट अगेन वो ट्रॉपिकल एरिया में है या पोलर एरिया में है, अगर पोलर एरिया में है तो वो क्या होगा, एटमॉस्फेरिक स्टेबिलिटी लेके आएगा, वो बहुत ज़्यादा जाके कंडेंसेशन नहीं करेगा क्योंकि हवा डेंस है वहाँ पे। बट सिमिलरली ट्रॉपिकल एरिया में वार्म ओशन के ऊपर एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी जनरेट करेगा, उससे काफ़ी बारिश एंड बादल आएँगे, ठीक है। तो ये जनरल है। अब हम बार बार सोर्स रीजन की बात कर रहे हैं, होमोजीनियस रीजन की बात कर रहे हैं, तो एयर मासेस में जो होमोजीनियस रीजन है, जो सोर्स रीजन है वो ये होता है। जनरली हम जो मानते हैं वो ट्रॉपिकल एंड पोलर दो एरियाज में डिवाइड करते हैं हम। High pressure belt sub tropical areas में जो सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट है हमारा इक्वेटर के ऊपर, डायग्राम पे मत जाना, बिल्कुल पूरा बनाए, zero degree, thirty degree, sixty degree, ninety degree, thirty degree और 60 और 90 के बीच में जो एरिया बनता है इसको, ये हमारे दो होमोजीनियस एरियाज हम मानते हैं। और जनरली एक बार जब ये एयर मासेस बन जाते हैं तो वो सोर्स एरिया पे ज़्यादा स्टेशनरी नहीं रहते हैं, क्योंकि हवा है, मूवमेंट होता है उसका, धीरे धीरे मूवमेंट होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने सब ट्रॉपिकल डेजर्ट बताया, अब बताओ इस वाले ए, ए के अंदर क्या कैरेक्टरिस्टिक्स रहेंगी। सोलर इंसोलेशन है, टेम्परेचर हाई रहेगा, और पूरा का पूरा ड्राई एरिया है तो ह्यूमिडिटी भी लो रहेगा और टेम्परेचर हाई रहेगा। ओके, ट्रॉपिकल ओशियन क्या होगा, टेम्परेचर हाई होगा और ह्यूमिडिटी भी हाई होगा, तो इसकी वजह से क्या होगा, एटमॉस्फेरिक इनस्टेबिलिटी की कंडीशंस क्रिएट होंगी, ठीक है। Okay, Arctic land mass, land mass है, कोल्ड हवा है, पहले तो टेम्परेचर डाउन रहेगा और दूसरा ऑलरेडी टेम्परेचर इतना डाउन है, इवोपरेशन होने के चांसेस बहुत कम है, तो ह्यूमिडिटी भी यहाँ पे कंपैरेटिवली लो रहेगी, ठीक है, कंपैरेटिवली लो बोला है मैंने यहाँ पे, ठीक है। ओके, अब सोर्स रीजन क्या क्या बन सकता है, उसके आइडियल कंडीशन है, ये एग्जाम के लिए थोड़ा सा मतलब आपको वर्डिंग याद करना पड़ेगा, बाकी आपको समझ आ चुका है कि जो सोर्स रीजन हैं वो होमोजीनियस होना चाहिए, एक्सटेंसिव होना चाहिए, वहाँ पे डाइवर्जेंट एयर सर्कुलेशन होना चाहिए, जनरली हाई प्रेशर एरियाज होते हैं, वो एटमॉस्फेरिक कंडीशंस जो हैं वो वहाँ पे स्टेबल रहनी चाहिए ताकि हवा काफ़ी देर तक वहाँ रहे। अगर हवा कंटिन्यूसली मूवमेंट में रहेगी तो वो सोर्स रीजन की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको कैसे अडेप्ट करेंगी। बहुत सिंपल सा लॉजिक है, हवा जब यहाँ रहेगी, इस ब्लॉक का एरिया यहाँ पे स्टेबल रहेगा, तभी तो उसके टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी की कंडीशंस इसके सोर्स रीजन से, इसके नीचे के सरफेस एरिया से इसकी सिमिलर होगी, मैच होगी, तभी तो वहाँ से कैरेक्टरिस्टिक आएंगी, ठीक है। ओके, अब हम ना जो सोर्स रीजन है उनको दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। Again it is from the point of view of the exam, समझने में बहुत सिंपल है ये। Primary source regions and secondary source region, नाम से ही पता चल रहा है। प्राइमरी सोर्स रीजन्स वो होते हैं जहाँ पे सबसे पहले हवा के कैरेक्टरिस्टिक्स वो डेवलप हुई है, ये एक्सटेंसिव एरियाज होते हैं जहाँ पे एयर मासेस बहुत लंबे टाइम तक रुके हैं, और ये जनरली बहुत वास्ट एरियाज होते हैं, जैसे कि ट्रॉपिकल वार्म सी सर्फेसेस या फिर डेजर्ट का लंबा जो एरिया है या जो आर्कटिक कोल्ड रीजन्स हैं, इनको हम प्राइमरी सोर्स रीजन्स बोलते हैं। दूसरे हमारे होते हैं सेकेंडरी सोर्स रीजन, जो जनरली एक्सटेंसिव यूनिफॉर्म सर्फेसेस होती हैं बट प्राइमरी सर्फेसेस से थोड़ी सी छोटी होती है, और यहाँ पे जो एयर मासेस हैं वो बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं रहते हैं, बल्कि वो धीरे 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 मूव होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। ओके, अब आता है हमारा मेन पॉइंट कि हम एयर मासेस को कितनी कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एयर मासेस का जो कैटेगराइजेशन है वो जनरली सोर्स रीजन पे और प्राइमरी सोर्स रीजन पे ही होगा, प्राइमरी सोर्स रीजन के बेसिस पे होता है। अब ये बहुत सिंपल है, बस मेरी बात ध्यान से सुनना है यहाँ पे। सबसे पहले आता है polar oceanic areas. Polar oceanic areas में कौन सा एरिया आएगा? 60 डिग्री से 90 डिग्री के बीच वाला जो एरिया है, नॉर्थ अटलांटिक ओशन, कनाडा और नॉर्थ यूरोपियन के बीच में मैप इमेजिन करो, अब तक तो आपको मैप याद रहना चाहिए। नॉर्थ पैसिफिक ओशन और साइबेरिया के बीच वाला जो एरिया है जो विंटर सीजन के अंदर है, ठीक है, ये हो गया ओशनिक वाला, ठीक है, पोलर ओशनिक हो गया है। सेकंड है polar Arctic continental area. Oceanic में क्या होगा? पानी के ऊपर की सरफेस है, कॉन्टिनेंटल जमीन के ऊपर की सरफेस है। तो ये क्या होगा? 60 से 90 डिग्री के बीच में जो जमीन का एरिया है, यूरोप का एरिया हो गया, अलास्का का, नॉर्थ अमेरिका का एरिया हो गया और आर्कटिक का एरिया हो गया, ठीक है।
ये तो हो गई पोलर की बात। अब आ जाओ ट्रॉपिक एरिया में। ट्रॉपिक में भी ओशन एंड कॉन्टिनेंट वाला एरिया रहेगा, तो ट्रॉपिक में ओशनिक एरिया कौन सा हो जाएगा, आर्कटिक अंटार्कटिका वाला, सॉरी अटलांटिका वाला एरिया एंड पैसिफिक ओशन वाला एरिया एंड इंडियन ओशन वाला रीजन यहाँ पे हो गया है। यहाँ पे anti cyclonic conditions throughout the year रहती है। ये क्यों रहती है, ये एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी की बात कर रहा है। वार्म है, ह्यूमिडिटी हाई है, क्या होगा, हवा इवोपरेशन होगा, हवा हल्की होगी, ऊपर उठेगी, कंडेंसेशन होगा, क्लाउड फॉर्मेशन होगा, एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी लेके आएगा। और दूसरा है हमारा ट्रॉपिकल कॉन्टिनेंटल एरिया। पूरा ट्रॉपिकल बेल्ट के अंदर हमारा जो कॉन्टिनेंटल वाला एरिया है, अफ्रीका, सदर्न अमेरिका, ये हमारा एशिया वाला एरिया, मिसिसिपी वाला एरिया, यूएसए वाला एरिया मोस्टली जो समर्स में डेवलप होता है। इसके अलावा दो रीजन है हमारे, एक तो इक्वेटोरियल रीजन जिसकी स्पेसिफिकली हमें अलग से बात करनी पड़ेगी क्योंकि ये वो एरिया है जहाँ पे ट्रेड विंड्स आपस में कोलाइड होती हैं, जहाँ पे ट्रेड विंड्स मिलती हैं हमें, ठीक है, और ये थ्रू आउट द ईयर एक्टिव रहता है। और सिक्स्थ एरिया है हमारा मानसून एरिया, जो साउथ ईस्ट एशिया का मानसून वाला एरिया है, अफ्रीका हॉर्न वाला एरिया हो गया हमारा, इंडिया वाला एरिया हो गया हमारा, साउथ ईस्ट एशिया वाला एरिया हो गया है, ये सारा मानसून लैंड इसमें आता है, ठीक है। अब ये देखो, ये एम ई इज इक्वेटर, ठीक है, इसे डिफरेंट डिफरेंट नॉमेनक्लेचर दिया है हमने, आपको देखते ही याद आ जाएगा। M M M stands for maritime ocean, ठीक है, and C stands for continental area, okay. तो सी ए क्या हो गया है, आर्कटिक वाला, continental Arctic which is polar area, मतलब ठंडा है, टेम्परेचर कम रहेगा, ह्यूमिडिटी भी कम आ, कम रहेगी, ठीक है। M P maritime polar, maritime polar temperature कम है, ह्यूमिडिटी कंपैरेटिवली थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी क्योंकि ओशन तो है ही, तो थोड़ा बहुत इवोपरेशन तो होगा ही। C T continental tropical area यहाँ पे, ठीक है, and M T maritime tropical area. Again हमारा जो वर्ल्ड मैप है इसे हमने बहुत सिंपली कैटेगराइज कर दिया है। 60 डिग्री से ऊपर ऊपर हमारा कॉन्टिनेंट पे, कॉन्टिनेंट पे हमारा सी पी रहेगा और मरीटाइम पे हमारा एम पी रहेगा। बहुत सिंपल है, ठीक है, कॉन्टिनेंटल पोलर, मरीटाइम पोलर। और ट्रॉपिकल एरिया में हमारा जो मरीटाइम है, ओशन है, उसके ऊपर एम टी रहेगा, मरीटाइम ट्रॉपिकल, और जो कॉन्टिनेंटल वाला एरिया है वहाँ पे सी टी रहेगा, कॉन्टिनेंटल ट्रॉपिकल। इक्वेटर के अंदर हम एम ई बोल देंगे, मरीटाइम इक्वेटर, क्योंकि इक्वेटर में throughout the year same convection की वजह से सिमिलर कंडीशंस रहती हैं, थ्रू आउट द ईयर बारिश होती है, इसलिए हमने इसमें कॉन्टिनेंट या पोलर, कॉन्टिनेंट या फिर ओशन मरीटाइम के अंदर हमने डिवाइड नहीं किया, इसलिए ये मरीटाइम इक्वेटोरियल कहलाता है, ठीक है। तो ये हमारे डिविजन्स हो गए हैं। सिमिलरली आप देखोगे कि जो डिविजन्स यहाँ पे हैं सी ए सी पी, वही एम पी सी ए यहाँ पे है। ये सी ए ए मतलब अंटार्कटिका वाला एरिया कि कॉन्टिनेंटल अंटार्कटिका वाला एरिया है, there is nothing difference here. And M T and C T यहाँ पे भी सिमिलर रहेंगे, ठीक है। सिंपल, बहुत सिंपल है, कुछ कंफ्यूजन नहीं था। अब जो एयर मासेस मूवमेंट करते हैं ना, तो उसमें मॉडिफिकेशंस होते हैं। तो दो तरह के मॉडिफिकेशंस होते हैं, thermodynamic modifications and mechanical modifications. Thermodynamic क्या होते हैं, जो थर्मल कंडीशन से एसोसिएटेड होते हैं। थर्मल कंडीशन में क्या एसोसिएटेड होगा भाई, टेम्परेचर होगा, उसका ह्यूमिडिटी होगा, यही थर्मल कंडीशंस में होगा। तो Airmass कितना गर्म है या कितना ठंडा है उसके बेसिस पे उसमें मॉइस्चर कंटेंट इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा उसके सरफेस एरिया के हिसाब से। जैसे हमने कॉन्टिनेंटल एंड पोलर वाला एग्जांपल लिया, कॉन्टिनेंटल एंड मैरीटाइम वाला एग्जांपल लिया था, फिर हमने ट्रॉपिकल एंड पोलर वाला एग्जांपल लिया था, तो वो हमारा थर्मोडाइनेमिक मॉडिफिकेशन है। दूसरा होता है मैकेनिकल मॉडिफिकेशन। जैसे आपको पता होगा कि हमारा जो प्रेशर बेल्ट है उसमें भी दो जगह पे हमारे mechanical low pressure areas and mechanical high pressure areas बनते हैं। कौन से बनते हैं कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ। मैं नहीं, आगे ट्रेड विंड का या फिर हम पूरा एटमॉस्फेयर का एक अलग से लेक्चर करेंगे, बट इफ यू नो कि कौन से दो पॉइंट हैं जहाँ पे हमारे mechanical high pressure and mechanical low pressure areas create होते हैं, then you must tell in the comment section. Okay, अब यहाँ पे मैकेनिकल मॉडिफिकेशन मतलब कि या तो मैकेनिकली एयर जो है वो सब्सिडेंस में आ रही है, मतलब कि वो नीचे की तरफ जा रही है, नीचे हाई प्रेशर एरिया क्रिएट कर रही है या फिर अपलिफ्ट हो रही है, उसे मैकेनिकल मॉडिफिकेशंस बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक बार देख लेना, इसमें इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। Coming to the classification of the air masses, ये हम देख चुके हैं। कॉन्टिनेंटल एंड मैरीटाइम होता है, सोर्स रीजन पोलर या ट्रॉपिकल हो सकता है, टेम्परेचर कोल्ड या वार्म होगा। अब इन्हीं का सारा परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन बनके हमारा जो निकला था एम पी, सी पी और एम टी एंड सी टी, ठीक है। ये सी पी को हमने सी ए और सी ए ए बोला था, continental Arctic and continental Antarctica, और एक हमारा एम ई था maritime equatorial, that is it. इसके अलावा कोई बाइफर्केशंस नहीं है। तो कोल्ड एयर मासेस की अगर हम बात करेंगे तो कोल्ड एयर मासेस पहले तो कहाँ मिलेंगे, पोलर एरियाज के अंदर मिलेंगे। कंडीशंस क्या रहेंगी उसकी कि वो ठंडे रहेंगे, ऑब्वियसली टेम्परेचर उनका काफ़ी कम रहेगा और जो मॉइस्चर है वो भी उनमें काफ़ी कम रहता है। कहाँ कहाँ बनेगा, आर्कटिक ओशन में। अब ओशन में बन रहा है, ठंडा है, लेकिन क्योंकि ओशन है हल्का फुल्का इवोपरेशन होगा तो मॉइस्ट होगा ही होगा। साइबेरिया जमीन का एरिया है, कोल्ड होगा, ड्राई होगा, जैसे कि आर्कटिक जमीन का एरिया है। नदर्न का कनाडा अगेन जमीन का एरिया है, ठंडा होगा, ड्राई होगा। सदर्न ओशन अंटार्कटिका के ऊपर वाला जो ओशन है, North America and sorry South America, Africa and Antarctica के बीच वाला जो पोर्शन है हमारा ओशन है, वहाँ पे क्या होगा, कोल्ड होगा बट मॉइस्ट होगा, ठीक है। ओके, वार्म एयर मासेस कहाँ कहाँ मिलेंगे, ट्रॉपिकल एरियाज में। दो ही कंडीशंस हैं, सहारा डेजर्ट के अंदर तो क्या होगा, वार्म होगा, ड्राई होगा। समझ आ गया जो हम बोल रहे थे कि टेम्परेचर हाई है बट ह्यूमिडिटी लो है, तो ह्यूमिडिटी यहाँ पे ड्राई एंड मॉइस्ट को रिप्रेजेंट कर रही है। एंड ट्रॉपिकल ओशंस के अंदर वार्म होगा और मॉइस्ट होगा। तो ये हमारे डिफरेंट टाइप के एयर मासेस हैं। अब हमने इनको फर्दर कैटेगराइजेशन करा है कॉन्टिनेंटल पोलर एयर मासेस के अंदर। कॉन्टिनेंटल पोलर एयर मासेस में पहले तो बताओ कि हमने क्या दो चीज़ें पढ़ी थी, एक तो टेम्परेचर बहुत कम रहेगा और ह्यूमिडिटी भी बहुत कम रहेगी। ओके, अब ह्यूमिडिटी का और टेम्परेचर का मैंने आपको बताया था कि या तो स्टेबल हो सकता है या फिर इनस्टेबल हो सकता है। तो ये जो 16 टाइप का डिवीजन है based on the thermodynamic and the mechanical modifications of the air masses, ये बहुत डिटेल में है। अब इतना डिटेल में शल आई give you here. Again you will have to tell me if you want it in a detail, we'll make an, another lecture of the air masses. नहीं तो हमने ये पूरा का पूरा डिटेल में हमारे कोर्स के अंदर इसको कवर अप किया है, पूरे एयर मासेस को। Everything which is written into the UPSC syllabus topic is being covered into our syllabus, into our course. पूरा का पूरा इतनी सिंप्लीफाइड लैंग्वेज के अंदर कोर्स बना है कि आप हर एक इवेंट को जो आप Geography Optional में वैसे ही पढ़ोगे like for the clearing the exam, उसको आप अपनी डे टू डे लाइफ से एग्जाम्पल को डे टू डे लाइफ से आप उसे रिलेट कर सकते हो। साथ में हमने पीवाईक्यूज़ को डिस्कशन किया है इसके अंदर। हर चैप्टर एंड टॉपिक स्टार्ट होने से पहले हम ये देखते हैं कि इसमें किस तरीके पीवाईक्यूज़ पूछे गए हैं, सो हमारा थॉट प्रोसेस उस हिसाब से अलाइन होके रखे। एंड हमने इसमें एन सी ई आर टीज़ को एंड जितनी भी स्टैंडर्ड बुक्स हैं उन सबको यहाँ पे कवर अप किया है। तो इसी कोर्स के बेसिस पे plus if you have any confusion in Geography Optional regarding anything, करना कैसे है, syllabus बहुत लंबा है, पेपर वन को पेपर टू से कैसे इंटीग्रेट करें, करंट को कैसे लिखना है, आंसर राइटिंग कैसे स्टार्ट करनी है, आंसर राइटिंग स्टार्ट नहीं होती है, बहुत जीएस जैसा आंसर दिखता है, Geography Optional के कॉन्सेप्ट नहीं आते हैं, model theories and geographical thinkers जो हैं उनके हम किस तरीके से नाम कॉन्सेप्ट आंसर राइटिंग में यूज़ करें, इन सारे क्वेश्चंस का आंसर हम Workshop में डिस्कशन करेंगे। Apart from these also if you have any questions, any discussions, any point, any confusion, any misunderstanding, any myth, please come and join in our workshop. We are having it on the seventh of January, शाम को पाँच बजे। रजिस्ट्रेशन करिए, बिल्कुल लिमिटेड सीट्स हैं ताकि आप सबसे वन टू वन इंटरेक्शन हो सके। इसका जो लिंक है रजिस्ट्रेशन का वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप देख सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। And that is it from my side. I will see you guys in the workshop and in another lecture. Till then, bye, Jai Hind.